ये आपका इकोनॉमिक्स का पहला चैप्टर का अति लघु उत्तरीय क्वेश्चन है, छः को हम यहाँ पे लिखे हैं और जो बच गया नेक्स्ट पार्ट में देखा जाएगा। अभी फिलहाल इसको कीजिए। अभी क्या कर रहा है इसमें, पहला क्वेश्चन, उत्पादन से आप क्या समझते हैं? उत्पादन मतलब क्या होता है? तो देखिए, उत्पादन का अर्थ होता है, उत्पादन का अर्थ आर्थिक उपयोगिता का सृजन करना है। यानी कि इसका मतलब यह हो गया कि उत्पादन का मतलब यह हो गया कि लोगों को अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए जो व्यवस्था करता है ना, वह उत्पादन हो गया। अब हमको कोई, अब जैसे कि हमको खाना बनाना है, उसके लिए हम जलावन का व्यवस्था करते हैं तो हमारा क्या उत्पादन हो गया। हमको खाना खाना है, चावल खाने के लिए, भात खाने के लिए हम धान उगाते हैं, खेती करते हैं, उत्पादन हो गया, है ना। तो वह चीज़ जो मानव अपनी आवश्यकता की पूर्ति के लिए उसकी उपयोगिता का सृजन करता है, बढ़ाता है, बनाता है, उसको हम कहते हैं उत्पादन। बात समझ में आया उत्पादन क्या होता है? अभी देखो दूसरा क्वेश्चन, उत्पादन क्रिया को संचालित करने के लिए किन-किन साधनों की आवश्यकता होती है? अब उत्पादन क्रिया, आपको उत्पादन करने के लिए, अब मान लो एक खेती, धान उगाना है, गेहूं उगाना है, उसके लिए उत्पादन करने के लिए हमको किन-किन चीज़ों की जरूरत होती है? तो सबसे पहले यहाँ पर देख लीजिए, उत्पादन क्रिया को संचालित करने के लिए प्राकृतिक साधन, ठीक है, मानवीय श्रम तथा धन या पूंजी की आवश्यकता होती है। अब प्राकृतिक साधन मतलब खेती, खेती तो प्राकृतिक है ना, कि हम बनाए हैं खेती को, वो तो नेचुरल है, तो वो हो गया हमारा प्राकृतिक साधन। उसके बाद कहता है कि मानवीय श्रम, उस खेती पर मानव श्रम करता है, यानी कि मेहनत करता है, है ना, तो मानवीय श्रम, मेहनत करके उसको जोतता है, है ना, खेत को जोतना, पानी पटाना, खाद बीज देना, ये सब आदमी क्या करता है, मेहनत करता है, श्रम करता है। उसके बाद धन या पूंजी, खाद बीज लाने के लिए पैसा की जरूरत होती है ना, पूंजी की जरूरत होती है, तो धन और पूंजी की आवश्यकता होती है। तो अब आपको कहा जाए कि उत्पादन क्रिया को संचालित करने के लिए किन-किन चीज़ों की आवश्यकता होती है, तो उत्पादन क्रिया को संचालित करने के लिए प्राकृतिक साधन, मानवीय श्रम और पूंजी की आवश्यकता होती है। क्लियर? चलो तीसरा क्वेश्चन, ग्रामीण परिवार का अधिकांश उत्पादन क्रियाएं किस व्यवसाय से संबंधित होती है? गांव घर में, गांव के लोग जो होते हैं तो इनका उत्पादन क्रिया सबसे ज्यादा किस पर आधारित होता है, है ना, इनका परिवार कैसे चलता है, किस व्यवसाय से चलता है? तो खेती से। यहाँ के लोग ज्यादातर लोग क्या करते हैं, खेती करते हैं, कृषि करते हैं और उससे उनका परिवार चलता है। तो वही बातें हैं कि कृषि से ग्रामीण परिवार का अधिकांश भाग का व्यवसाय क्या है, कृषि है, खेती। कृषि मतलब खेती। ठीक है, समझ में आया तीन क्वेश्चन। अब देखो इधर चौथा, उत्पादन का क्या उद्देश्य होता है? उत्पादन का उद्देश्य क्या होता है, मतलब कि हम उत्पादन क्यों करते हैं? तो अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए।
हमारी जो आवश्यकताएं हैं, अब जैसे कि हम धान गेहूं उपजाते हैं, उसको बेच करके हम कपड़े खरीदते हैं, घर बनाते हैं, घर में हम साग सब्जी लाते हैं। अगर धान उगाएं तो उसको बेच करके हम सब्जी लाएं, कपड़े लाएं, है ना, घर में और भी सारी चीज़ें लाएं। तो वही चीज़ें करें। उत्पादन का उद्देश्य क्या होता है? तो उत्पादन का उद्देश्य मानवीय आवश्यकताओं को संतुष्ट करना होता है। बात समझ गए? आदमी जो है उत्पादन क्यों करता है? अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति करने के लिए वह उत्पादन का कार्य करता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन, उत्पादन के विभिन्न साधन कौन-कौन है? अब उत्पादन करने के लिए हमको किन-किन चीज़ों की आवश्यकताएं होती है, ठीक है, तो हमको भूमि, श्रम और पूंजी तथा संगठन एवं साहस उत्पादन के विभिन्न साधन है। हमको क्या-क्या चाहिए? देखिए इस चैप्टर में भी हम पढ़े हैं कि साधन हमको चाहिए, मानवीय श्रम चाहिए, धन पूंजी चाहिए, वही चीज़ें हैं। उत्पादन के विभिन्न साधन, हमको उत्पादन करने के लिए खेती चाहिए, खेती पे काम करने के लिए हमको मेहनत करना चाहिए और उसके खाद बीज लाने के लिए हमको पैसों की ज़रूरत होती है, और अकेले नहीं कर सकते हैं तो आठ दस लोगों की हमें संगठन चाहिए, सहमति चाहिए। वही है कि उत्पादन के विभिन्न साधन कौन-कौन हैं? भूमि, श्रम, पूंजी तथा संगठन एवं साहस उत्पादन के विभिन्न साधन हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन छः नंबर, अचल पूंजी और कार्यशील पूंजी में अंतर स्पष्ट करिए। अचल पूंजी क्या होता है और कार्यशील पूंजी क्या होता है? तो देखिए अचल पूंजी जो होता है ना, यह अस्थाई होता है और इसका खेती करने में कई बार उपयोग होता है। अब तो इसके अंतर्गत क्या आता है अचल पूंजी में? जैसे आपका ट्रैक्टर, थ्रेसर, है ना, ये सब सारी चीज़ें जो है आपका उत्पादन में आता है। बात समझ गए? तो अचल पूंजी, अचल पूंजी हमारा अस्थाई होता है, जैसे कि हमारा ट्रैक्टर, थ्रेसर, वैसी चीज़ें जो हम एक बार के लिए खरीदते हैं और उसका इस्तेमाल हम कई बार करते हैं, उसको हम अचल पूंजी कहते हैं। ठीक है, और इसका उत्पादन में कई बार प्रयोग किया जाता है, यह टिकाऊ होता है, है ना। अचल पूंजी समझ गए क्या होता है? चलिए अब कार्यशील पूंजी, देखिए कार्यशील पूंजी वह होता है जो टिकाऊ नहीं होता है, वह अस्थायी होता है, उसका आप एक ही बार इस्तेमाल कर सकते हैं, बार बार उसका इस्तेमाल नहीं किया जाता है। अब जैसे कि धान का बीज, गेहूं का बीज हम लाते हैं, एक बार छींट दिए, खाद लाए छींट दिए, खत्म हो गया, दोबारा लाने के लिए हमको फिर से पूंजी लगानी पड़ेगी, तब जा कर के आएगा, उसका इस्तेमाल हम एक ही बार कर सकते हैं। तो वैसी चीज़ें जिसका उत्पादन में सिर्फ एक ही बार इस्तेमाल होता है उसको हम कार्यशील पूंजी कहते हैं। और वैसी चीज़ें जिसका खेती करने में, उत्पादन करने में एक बार खरीदा जाए और बार बार इस्तेमाल किया जाए, वैसे पूंजी को हम कहते हैं अचल पूंजी। डिफरेंस समझ गए अचल पूंजी और कार्यशील पूंजी का? तो कल का आप लोगों का काम यही रहेगा, इसको पूरे अच्छे से समझ करके अपने हिसाब से कंप्लीट करके लाना। ओके।